तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले bitcoin के बारे में। यहाँ पे नेक्स्ट मूव बी टी सी का क्या हो सकता है, क्योंकि हमें यहाँ पे एक नेगेटिव news सुन, सुनने मिली है। वो नेगेटिव news ये है कि यूके गवर्नमेंट यूनाइटेड किंगडम में बाइनेंस एक्सचेंज को बैन कर दिया गया है। यहाँ पे वेनसडे तक बाइनेंस एक्सचेंज को यूके गवर्नमेंट को रिपोर्ट देना है और इसका क्या bitcoin पे इफेक्ट पड़ सकता है, इसका crypto मार्केट पे क्या इफेक्ट पड़ सकता है, सारी चीजों के बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले। साथ में कुछ इंडियन बैंक्स है जो crypto मार्केट को, जो crypto ट्रांजेक्शन है उनको पुशबैक दे रही है, उनको एक नेगेटिव इंपैक्ट दे रही है। तो दोस्तों आज के वीडियो में उसके बारे में भी डिस्कस करने वाले कि आर बी आई ने यहाँ पे एक लेटर दे दिया है, आर बी आई ने एक नोटिफिकेशन दे दिया है कि यहाँ पे इंडिया में cryptocurrency बैन नहीं है और सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर था मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी का वही यहाँ पे लागू होगा। फिर भी यहाँ पे ये जो बाकी सारी बैंक्स है वो क्यों यहाँ पे एक पुशबैक दे रही है उसके बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे cryptocurrency में इन्वेस्ट करते हो तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। Hey guys, I am Keyur, you are watching Crypto King YouTube channel. चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों I hope यहाँ पे आप मेरा जो स्क्रीन है क्लियरली देख पा रहे हो। तो यहाँ पे आप जो ग्राफ देख रहे हो ये है बी टी सी का ग्राफ। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस हिसाब से मैंने आपको जो सपोर्ट जो रेजिस्टेंस बताए थे, अगर आप वो सपोर्ट रेजिस्टेंस फॉलो करते हो तो आपने यहाँ पे डेफिनेटली बहुत बढ़िया प्रॉफिट बुक कर लिया होगा। कौन से कौन से सपोर्ट वापस मैं यहाँ पे बता देता हूँ, जो नए लोग यहाँ पे देख रहे हैं उनको ये सारी चीजें मैंने टेक्निकल एनालिसिस दिखाई है, मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने काफी सारे वीडियोस आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने bitcoin एनालिसिस पे काफी सारे वीडियोस अलग अलग टेक्निकल इंडिकेटर्स का यूज करके बनाए हैं, तो आप डेफिनेटली जाके ये वाला वीडियो देख सकते हो जो इक्कीस जुलाई को इलॉन मस्क की जो मीटिंग है ट्विटर के फाउंडर के साथ। यहाँ पे मैंने ये भी बोला है कि bitcoin, यहाँ पे आप देख सकते हो ये वीकेंड था, वीकेंड में bitcoin का प्राइस नीचे क्यों जा सकता है उसके बारे में मैंने बोला है। साथ साथ में मैंने ये भी आपको बताया कि bitcoin ट्वेंटी ट्वेंटी वन एंड तक यहाँ पे वन लाख तक क्यों पहुंच सकता है उसके बारे में मैंने ये वीडियो बनाया। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे मैं आपको ग्राफ दिखाता हूं जिससे आपको समझने में इजी हो। तो यहाँ पे आप देखिए मैंने जो आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस दिखाए थे, मैंने ये देखिए ये वाला सपोर्ट क्या हुआ, bitcoin का प्राइस यहां से नीचे गया, उसके बाद वही एग्जैक्ट सपोर्ट पे जाके उसने वापस ऊपर जाना शुरू किया। वहां पे भी आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे एक जो पहले वाला जो सपोर्ट था वो मैंने आपको कई बार बताया कि जो पहले सपोर्ट होते हैं वो नेक्स्ट अगर उससे नीचे जाता है तो वो वहां पे रेजिस्टेंस बन जाते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ये वाला रेजिस्टेंस बन गया, यहाँ से जैसे ही हमें ग्रीन कैंडल देखने मिली यहाँ पे वापस हम रेड कैंडल देख सकते हैं। तो दोस्तों सिमिलर सिचुएशन, अब यहाँ पे हम जो रेड कैंडल्स देख रहे हैं, अभी bitcoin का प्राइस आप यहाँ पे देख सकते हो thirty three thousand sixty nine. तो अब यहाँ से जब bitcoin नीचे, तो यहाँ पे आपके पास कौन सी अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पे हमारे पास एक शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी है। लेकिन कब, जब यहाँ पे हम नेक्स्ट कैंडल जो है, अगर नेक्स्ट कैंडल ऊपर ओपन होती है तो हमें क्या करना है, लॉन्ग करना है। कहां तक, तो ऊपर जो नेक्स्ट हमें रेजिस्टेंस देखने मिलता है वहां तक। अगर हमें नेक्स्ट जो कैंडल है वो नीचे, मतलब अगर रेड कैंडल देखने मिलती है तो हमें क्या करना होता है, शॉर्ट करना होता है। कहां तक शॉर्ट करना होता है, नेक्स्ट सपोर्ट। तो मैं आपको ये वैल्यू दिखाता हूँ। देखिए आप ये जो सपोर्ट है वो मैं वैल्यू दिखाता हूँ थर्टी थाउजेंड एट हंड्रेड या फिर थर्टी थाउजेंड एट हंड्रेड भी छोड़ो, आप थर्टी वन थाउजेंड पे यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हो। अभी bitcoin का प्राइस थर्टी थ्री थाउजेंड है, तो thirty three thousand to thirty one thousand का शॉर्ट कर सकते हैं, बहुत अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते हैं। तो दोस्तों इसी हिसाब से, क्योंकि मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए bitcoin इसी एरिया में कब से मूव कर रहा है, आप देखिए इसी एरिया में। और अगर जिसने ये चीजें समझ ली उसने काफी ज्यादा, मतलब मैंने जो सपोर्ट रेजिस्टेंस काफी, आप मेरे प्रीवियस वीडियोस अगर आपको समझना है सपोर्ट क्या होता है, रेजिस्टेंस क्या होता है, कैसे इसको फाइंड करते हैं, MACD indicator, R S I indicator, ये सारे फिबोनाची रिट्रेसमेंट, ये सारी चीजें कैसे अप्लाई करते हैं, तो आप डेफिनेटली मेरे आगे के वीडियो, आज का जो मेरे वीडियो, ये वाला वीडियो, इसमें मैंने आपको मैकडी के बारे में बताया, मैंने आरएसआई के बारे में बताया, साथ साथ में मैंने अगर आपको फिबोनाची रिट्रेसमेंट देखना है तो ये वाला वीडियो देख सकते हो। यहाँ पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट का कैसे यूज करना है और क्यों मैंने यहाँ पे बताया कि in within a short period of time bitcoin can go to thirty eight thousand to forty two thousand, ये मैंने कैसे प्रूव किया, कैसे यहाँ पे bitcoin जा सकता है, सारी चीजें आप यहाँ पे देख सकते हो। बट मैंने आपको यहाँ पे जो सिंपल चीजें थी, जो सपोर्ट रेजिस्टेंस, उसके बारे में यहाँ पे बात कर ली। अब यहाँ पे टेक्निकल तो हो गया, टेक्निकल में सपोर्ट रेजिस्टेंस काम करते हैं, but we also need to see the fundamental analysis, because market में जो भी news आती है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ऐसा नहीं होता कि सिर्फ हम टेक्निकल टेक्निकल देखते जाए और उसी हिसाब से bitcoin का प्राइस जाएगा, बिल्कुल नहीं। यहाँ पे दोनों चीजें कंसीडर करना है, टेक्निकल प्लस फंडामेंटल। तो अब फंडामेंटल में क्या है, एक नेगेटिव news मैं थोड़ा सा आपको यहां पे दिखा देता हूं। आप देखिए, financial watchdog orders crypto exchange Binance to stop regulated activity in U K. U K में गवर्नमेंट ऑफ यूके ने यहां पे बोल दिया है बाइनेंस वालों को कि आप यहां पे अपना जो भी एक्सचेंज है वो यहां पे बंद कर दो। क्यों बंद कर दो? क्योंकि यहां पे काफी सारी जो इलीगल एक्टिविटीज है वो यहां पे हो रही थी। यहां पे नीचे सारी चीजें इन लोगों ने लिखी हुई है, तो मैं आपको थोड़ा सा यहां पे बता देता हूं। आप यहां पे देखिए, no other entity in the Binance group holds any form of U K authorization, registration और licence to conduct regulated activity in the U K. मतलब बाइनेंस वालों ने यूके गवर्नमेंट से के पास से कोई भी यहाँ पे लाइसेंस नहीं लिया है। जब यहाँ पे crypto ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं तो यहाँ पे लाइसेंस लेना एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। अगर लाइसेंस नहीं लेते, कोई बिजनेस चलाते हो, कोई भी सिंपल चीज है ना, कोई बिजनेस चलाना है तो उनके पास लाइसेंस होना चाहिए। इतनी बड़ी एक्सचेंज होकर यहाँ पे लाइसेंस ना हो तो ये एक बहुत गलत चीज हो सकती है। और आपको यहाँ पे एक और चीज बताता हूं, आप ये देखिए, Britain bans Binance in latest cryptocurrency crackdown. यहां पे उन्होंने क्या बोला कि ये क्या इफेक्ट करता है, ये इफेक्ट करता है, यहां पे आप देखिए, is not permitted to undertake any regulated activity in the U K.
कोई परमिशन अभी नहीं है, सारी परमिशन ले ली गई। यहाँ पे वेनसडे तक का टाइम दिया है कि ये सब बंद करो। यहाँ पे क्यों ऐसा बोला, यहाँ पे आप देखिए वेरी सीरियसली ऐसा बोला है। और यहाँ पे आपको पता होगा इंडिया में भी सिमिलर चीज हुई, क्या हुई थी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, E D notice to WazirX over violation of FEMA rules. यहाँ पे क्या हुआ था, मैंने आप एक सिंपल बताता हूँ, मैंने आगे एक डिटेल में वीडियो बनाया, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ था, चाइनीज जो गेम्स होती है, जो बैटिंग गेम्स होती है, यहाँ पे क्या करते हैं लोग, यहाँ पे पैसा लगाते हैं, कोई जीतता है सपोज क्रिकेट में, तो क्रिकेट में कोई जीतता है तो वो पैसा लगाते हैं तो पैसा बढ़ जाता है। बट यहाँ पे ये सिर्फ गेम्स कहने के लिए है, यहाँ पे आपके पैसे ये लोग ले लेते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, आप तो I N R में मतलब अपने बैंक अकाउंट से पे करते हो, वो लोग वजीरेक्स में डालते हैं, वजीरेक्स से यू एस डी टी में कन्वर्ट करते हैं, वही यू एस डी टी यहाँ पे बाइनेंस में सेंड करते हैं और बाइनेंस में वो लोग विड्रॉ करते हैं चाइना में। तो दोस्तों ऐसे यहाँ पे इलीगल एक्टिविटीज हो रही थी वजीरेक्स का यूज करके, बाइनेंस का यूज करके। तो यहाँ पे government of India enforcement directorate ने वजीरेक्स को नोटिस दिया था। सिमिलर चीज यहाँ पे हमें देखने मिली, ब्रिटेन में भी ऐसे ही illegal activities, money laundering cases हो रहे थे, जिसकी वजह से यहाँ पे यू के ने तो कंप्लीटली बैन ऑर्डर दे दिया कि यहाँ पे बाइनेंस यू के में बैन हो जाए। तो दोस्तों ये सारी चीजें साथ साथ में एक हमारे यहाँ पे एक और नेगेटिव news आ रही है। ये नेगेटिव news क्या है, I D F C first bank joins I C I C I bank, Yes Bank and others in stopping services to crypto companies. अब यहाँ पे मैंने आपको आगे इसके बारे में भी हमने एक वीडियो बनाया कि आर बी आई, सबसे पहले क्या हो रहा था कि आर बी आई ने यहाँ पे जो बीच में पेमेंट गेटवेज होते हैं उनको यहाँ पे मना किया था कि आप यहाँ पे crypto एक्सचेंजेस है उनको कोई भी सर्विसेज मत दीजिए। बट उसके बाद आर बी आई का एक नोटिस आया, आर बी आई का एक सर्कुलर आया जिसमें आर बी आई ने बोला था कि cryptocurrency जो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी का, वही लागू होता है और यहाँ पे cryptocurrency इंडिया में जो बैंक्स है उनको यहाँ पे सर्विस प्रोवाइड करनी होगी। किसको? यहाँ पे crypto एक्सचेंजेस को। फिर भी यहाँ पे आर बी आई क्या है, R B I top regulatory authority है बैंक्स के लिए। फिर भी यहाँ पे ये सारी चीजें हमें जब देखने मिलती है, आप यहाँ पे देखिए I D F C bank, I C I C I bank, Yes Bank, ये सारे अभी वापस यहाँ पे मना कर रहे हैं। क्यों मना कर रहे हैं, उसके पीछे कोई भी यहाँ पे रीजन, आप यहाँ पे देखिए I D F C bank has temporarily halted services to crypto companies and it explores enhanced due diligence. Crypto currency आपको पता है दो हज़ार अठारह में बैन हुई, लेकिन उसके बाद ट्वेंटी ट्वेंटी में honourable supreme court of India ने बोला कि cryptocurrency इंडिया में जो ये आर बी आई का रेगुलेशन था, आर बी आई का जो बैन था ट्वेंटी एटीन का, वो अभी यहाँ पे लागू नहीं होगा, ऐसा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने बोला मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी में। बट फिर भी अभी वापस ये सारी चीजें चालू हो गई है, तो उसकी वजह से थोड़ा सा यहाँ पे एक नेगेटिव इंपैक्ट देखने मिल सकता है। और यहाँ पे मैंने आपको जो सपोर्ट, इस सपोर्ट रेजिस्टेंस में आप खेल सकते हो। यहाँ पे एक और चीज है कि मैंने आपको जो ये एरिया बताया, ये वाला एरिया बहुत इंपॉर्टेंट है, twenty eight thousand to thirty thousand वाला एरिया क्यों इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको आगे भी बोला है। यहाँ पे एक शॉर्ट में चीज बता देता हूँ कि यहाँ पे क्या होता है, काफी सारे लोगों ने twenty eight thousand to thirty thousand के बीच में अपने बाई ऑर्डर्स जो होते हैं वो लगाए हुए होते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, जैसे ही bitcoin का प्राइस थोड़ा सा नीचे जाता है वो बाई ऑर्डर जो होते हैं ऑलरेडी एग्जीक्यूट हो जाते हैं। एग्जीक्यूट होने के बाद यहाँ पे ये एक वीक कैंडल, हमें एक वीक रेड कैंडल देखने मिलती है, उसके बाद वो ऊपर चला जाता है। तो दोस्तों इतना टेंशन, मतलब जब तक twenty eight K to thirty K की रेंज ब्रेक नहीं करता तब तक हमें इतना ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे हम अच्छे ट्रेड्स भी ले सकते हैं। बट यहाँ पे ये कंसर्निंग चीज़ है कि बाइनेंस यहाँ पे ये जो इलीगल cryptocurrency का यूज़ करके जो इलीगल चीज़ें हो रही है, मनी लॉन्ड्रिंग हो रहा है, टेररिस्ट एक्टिविटीज़ का सपोर्ट हो रहा है, ये एक अलार्मिंग चीज़ है और यहाँ पे इसकी वजह से एक नेगेटिव इंपैक्ट crypto मार्केट में देखने मिल सकता है। बट हम यहाँ पे आगे जो news आएगी, मेरा यहाँ पे शॉर्ट्स चैनल, मैंने नया चैनल हमारा जो है crypto shorts by crypto king keyur, ये आप डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिए। कोई भी अर्जेंट अपडेट आती है मैं यहाँ पे अपडेट करूंगा। साथ साथ में मेरा टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम चैनल है crypto king keyur, वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये मैंने जो ग्रीन सर्कल किया है crypto king keyur, सिर्फ इसी चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। आपको काफी सारे मैसेजेस आएंगे, काफी सारे हैकर्स की तरफ से, काफी सारे लोग जो स्कैमर्स है उनकी तरफ से मैसेज आएंगे मेरे नाम का यूज करके, keyur rohit, crypto king keyur, आपसे पैसे मांगेंगे कि हम आपका पैसा डबल कर देंगे, ट्रिपल कर देंगे। लेकिन दोस्तों all my services are free for you. मैं कभी आपको सामने से मैसेज नहीं करूंगा कि आप मुझे कुछ पैसे दो। आप यहां से, मेरा मेन मोटिव, मेरा मेन टारगेट यही है कि आप यहां पे सीखो और आप खुद से अपना ट्रेड करो। अगर आपसे कोई भी पैसा मांगता है तो वो स्कैमर है, वो आपको यहां पे समझना होगा। उसके बाद मेरा ट्विटर अकाउंट है keyur rohit, उसको आप फॉलो कर सकते हो। और मेरा इंस्टाग्राम पेज है crypto king keyur, वहां पे जाकर मुझे फॉलो कर सकते हो, डी एम कर सकते हो, मुझे काफी ज्यादा अच्छा लगेगा। और दोस्तों I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब के बाद में आपको बेल आइकन भी मिल जाता है, वो भी प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों इसी के साथ आज का वीडियो खत्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Stay safe, stay healthy, thank you, जय हिंद।